Red sauce pasta बनाने के लिए उबलते हुए पानी में डालेंगे नमक, एक चम्मच तेल, एक कटोरी pasta डालकर इन्हें 70 टू 80 परसेंट कुक कर लेंगे। pasta अच्छी तरह से पक गए हैं। गैस को बंद कर देंगे और pasta को एक स्ट्रेनर के ऊपर पलट लेंगे। उबले हुए पास्ते का पानी इसमें से दो चम्मच निकालकर अलग रख लेंगे। अब एक पैन में डालेंगे दो चम्मच तेल, एक चम्मच Butter. तेल में बारीक कटी हुई हरी मिर्च, लहसुन और प्याज डालकर इन्हें थोड़ी देर चला लेंगे। मिक्स हर्ब्स और चिली फ्लेक्स डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे चार उबले हुए टमाटर का पेस्ट, टमाटर सॉस, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक, रेड चिली सॉस डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें ढककर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। सारे मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं और रेड सॉस भी हमारा बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हम ऐड करेंगे उबला हुआ pasta. साथ ही इसमें पास्ते का उबला हुआ पानी भी ऐड कर लेंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Red Sauce pasta बिल्कुल तैयार है। इसमें चीज़ डालकर सर्व करें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.